आज हम बनाएंगे सूजी नारियल के मलाई लड्डू। वैसे तो सूजी से कई तरह के लड्डू बनते हैं, लेकिन आज हम जो लड्डू बनाने वाले हैं, इसको बनाने के लिए आपको चीनी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस लड्डू को हम बिना चीनी के बनाएंगे और इसमें ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक चम्मच घी में आप इस लड्डू को आसानी से बना सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम मखाने को भुनेंगे। कढ़ाई में हम एक कप मखाना डाल देते हैं। इसमें हम घी तेल नहीं डालेंगे, बिना घी तेल के भुनेंगे। तो मखाने को हमें लगातार चलाते हुए तब तक भुनना है जब तक ये ऊपर से क्रिस्पी न हो जाए। लगभग चार से पाँच मिनट तक मखाने को हमने भून लिया है। आप देख सकते हैं भूनने के बाद मखाना एकदम क्रिस्पी हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप खरबूजे का बीज, लगभग आधा कप बादाम डालेंगे। अब इसे भी हम मखाने के साथ दो से तीन मिनट तक और भुनेंगे, क्योंकि खरबूजे का बीज अच्छे से भुना रहेगा तभी लड्डू खाने में स्वादिष्ट लगेगा। इसमें कच्चापन बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। जब इसमें से खरबूजे के बीज चटकने लगे तो समझिए भुन चुका है। अब इसी में हम थोड़ा से काजू डालकर भुनेंगे। काजू जल्दी से भुन जाता है, इसलिए हमने इसको बाद में डाला है, ज़्यादा नहीं, बस इसको हम एक मिनट तक और भून लेते हैं। सारे चीज़ों को हमने अच्छे से भून लिया है, इसमें से अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल कर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक के लिए हम नारियल को भून लेते हैं। यहाँ पर हमने एक कप नारियल का बुरादा लिया है, तो पूरे नारियल को हम कढ़ाई में डालेंगे और इसे भी बराबर चलाते हुए तीन से चार मिनट तक भुनेंगे। बराबर चलाते रहेंगे और गैस को मीडियम में रखेंगे, जिससे नारियल जले ना और अच्छी तरह भुन जाए। हमने ये नारियल बुरादा लिया है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। आप चाहें तो इसकी जगह सूखा वाला नारियल पीस कर ले सकते हैं, उससे भी लड्डू बढ़िया बनेगा। नारियल को भी हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसे भी एक प्लेट में निकालेंगे। अब नारियल को हम साइड में रखेंगे। अब इसी कढ़ाई में हम सूजी को डालकर भूनेंगे। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच घी डाल देते हैं। घी गर्म होने के बाद अब इसमें हम आधा कप सूजी डालकर भूनेंगे। अब सूजी को बराबर चलाते हुए धीमी आंच पर भूनेंगे, जिससे सूजी जले ना और अच्छी तरह भुन जाए, क्योंकि लड्डू के लिए सूजी को हमें लाल नहीं करना है, बस इसका कच्चापन निकलने तक हम भूनेंगे। इसलिए गैस को धीमा रखेंगे और इसे हम धीमी आंच पर चलाते हुए भूनेंगे। अब इसमें और घी डालने की ज़रूरत नहीं है, एक चम्मच काफ़ी है। लगभग दो से तीन मिनट सूजी भूनने के बाद अब इसमें हम थोड़े से कटे हुए पिस्ता डालेंगे। पिस्ता को डालने के बाद सूजी को हम दो मिनट तक और भूनेंगे। इस लड्डू के लिए आप चाहें तो और भी मेवा ले सकते हैं।
अब ये सूजी भुन गया है, इसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसमें हम दूध की मलाई डालेंगे। यहाँ पर हमने एक कप मलाई लिया है, एकदम ताज़ा मलाई है। पूरे मलाई को हम सूजी में डालकर मिला लेते हैं। मलाई डालने के बाद इसको हमें भूनना नहीं है, बस इसको हम सूजी में अच्छे से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद इसको हम ढककर रखेंगे, जिससे इसमें जो सूजी है वो फूल जाए। सूजी में मलाई को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब गैस को हम बंद करेंगे और कढ़ाई के ऊपर ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ेंगे, जिससे सूजी इसमें अच्छे से फूल जाए। अब यहाँ पर मेवा मखाना अच्छे से ठंडा हो चुका है तो इसे हम जार में डालकर पीसेंगे। पीस कर इसे हम बारीक पाउडर बनाएंगे। मेवा मखाना को हमने इस तरह से पीस लिया है। अब इसे एक प्लेट में निकालेंगे। यहाँ पर हमने एक कप मिश्री लिया है। मिश्री को पीस कर हम पाउडर बनाएंगे, तो पूरे मिश्री को हम जार में डालेंगे। अगर आपको चीनी वाले लड्डू पसंद है तो आप इसकी जगह चीनी पीस कर ले सकते हैं। मिश्री को पीस कर हमने पाउडर बना लिया है। अब हम इसे सूजी में मिलाकर लड्डू बनाएंगे। तो पाँच मिनट बाद यहाँ पर सूजी अच्छे से फूल गया है। आप देख सकते हैं सूजी अच्छी तरह से फूल चुका है। अब इसमें हम पीसे हुए पूरे मिश्री को डालेंगे। इसके बाद भुना हुआ नारियल बुरादा डालेंगे और हमने जो मेवा मखाना पीसा है इसको भी डालेंगे। इसके बाद आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। इससे लड्डू का टेस्ट काफ़ी बढ़िया बनता है। अब सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेते हैं। अगर आपको लड्डू बनाते समय मिश्रण सूखा लगे तो आप इसमें एक आध चम्मच घी और डालकर मिला सकते हैं। अब इसको हम हाथ से अच्छे से मिला लेते हैं, फिर इसका हम लड्डू बनाएंगे। सारे चीज़ों को मिलाने के बाद अब थोड़ा-थोड़ा मिश्रण हाथ में लेकर इसका हम लड्डू बनाएंगे। लड्डू आप जैसा चाहें अपने हिसाब से छोटा बड़ा बना सकते हैं। इस तरह से हम पूरे मिश्रण का लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। वैसे तो आपने सूजी से बने लड्डू ज़रूर खाए होंगे, लेकिन ये वाला लड्डू स्वाद में सबसे अलग है। ये लड्डू खाने में बहुत बढ़िया लगते हैं और इसको आप एक बार बनाकर हफ्ते भर आराम से खा सकते हैं। एक एक करके सारे लड्डू को बनाकर हमने तैयार कर लिया है। सूजी नारियल मलाई लड्डू हमारा तैयार है। बहुत ही बढ़िया मुलायम लड्डू बने हैं। एक लड्डू हम तोड़कर दिखाते हैं। तोड़ने के बाद आपको पता चल रहा होगा कितने मुलायम लड्डू बने हैं। आप इसे जितना दिन तक रखेंगे ये टाइट बिल्कुल नहीं होगा, इसी तरह मुलायम बना रहेगा। आप भी इस तरह से लड्डू बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हमें यकीन है यह सूजी के लड्डू आपको ज़रूर पसंद आएगा।